इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका pk News पर। दोस्तों, समाजवादी पार्टी के वरिष्ठ नेता और पूर्व एमएलसी मुलायम सिंह यादव का निधन हो गया है। वे बयानबे साल के थे। मुलायम सिंह यादव ने औरैया स्थित अपने पैतृक गांव पूर्वा में अंतिम सांस ली। बताया जाता है कि मुलायम सिंह यादव समाजवादी पार्टी के संरक्षक और UTTARPRADESH के पूर्व मुख्यमंत्री मुलायम सिंह यादव के बेहद करीबी थे। उन्नीस सौ उनचास से ही वह सक्रिय राजनीति में थे। साल उन्नीस सौ उनचास में मुलायम सिंह यादव पहली बार सरपंच बने थे। पिछले काफी दिनों से उनकी तबीयत खराब चल रही थी। रविवार को उनके पैतृक गांव में ही उनका अंतिम संस्कार किया गया। इस मौके पर काफी संख्या में लोग मौजूद थे। यूपी के पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने भी उनके निधन पर शोक जताया है। समाजवादी पार्टी के आधिकारिक फेसबुक पेज पर मुख्य प्रवक्ता राजेंद्र चौधरी के हवाले से लिखा गया है कि समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष एवं पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने समाजवादी पार्टी जिला औरैया के वरिष्ठ नेता एवं पूर्व एमएलसी मुलायम सिंह यादव निवासी कढोरे का पूर्वा के निधन पर गहरा दुख जताते हुए शोक संतप्त परिवार के प्रति संवेदना व्यक्त की है। आगे लिखा गया कि अखिलेश यादव ने दिवंगत आत्मा की शांति एवं संतप्त परिवारजनों को यह दुख सहन करने की शक्ति देने की प्रार्थना की है। श्री यादव ने कहा कि वे आजीवन किसान, गरीब और कमजोर वर्ग के लोगों की आवाज उठाते रहे। उनका शहर में कोई अपना मकान नहीं है। वे पूरी जिंदगी गांव में ही सादगी का जीवन जिए। वे आजीवन समाजवादी विचारधारा के प्रति समर्पित रहे। उनके निधन से पार्टी को अपूरणीय क्षति हुई है।